Hello everyone, welcome to all in Modern Gurukula. So आपका जो MNS 2022 का जो एग्ज़ाम होना है उसकी जो एप्लीकेशन फॉर्म की डेट है वो आपके एक न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि इससे पहले भी आपका जब एग्ज़ाम होता था उससे कुछ टाइम पहले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर जितने भी होते हैं उसमें मेंशन होता था कि कब एग्ज़ाम होगा और किस दिन आपका एप्लीकेशन फॉर्म निकलेगा। तो इसमें आपका फाइनली एक न्यूज़पेपर में नोटिफिकेशन और एडवर्टीजमेंट आ गई है जिसमें ये बता दिया है कि एग्ज़ाम के एप्लीकेशन फॉर्म कब रिलीज़ होंगे। तो आइए हम देखते हैं इस इस वीडियो में आज। तो सबसे पहले देखिए इसमें आपको बता दिया है जो आप लोगों को डाउट हो रहा था कि मेल कैंडिडेट होंगे या सिर्फ फीमेल कैंडिडेट होंगे, तो ये इन्होंने मेंशन कर दिया है कि सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए ही होता है। ये तो आपको ऑलरेडी भी पता था, बट देखिए यहाँ पे इन्होंने दूसरी चीज़ जो मेंशन कर दी है कि कैंडिडेट के लिए मैंडेटरी है to qualify NEET UG 2022, यानी कि अब आपको यहाँ से भी हिंट मिल गई है कि आपके जो इस बार का एग्ज़ाम होना है वो नीट के थ्रू ही आपका सिलेक्शन होना है। ठीक है, अब कैसे होगा वो मैं अभी आपको बताऊंगी। अब आपके माइंड में कन्फ्यूज़न हो रहा होगा कि आपको नीट का फॉर्म भरना है या एमएनएस का, कैसे करना है मैं भी आपको समझाऊंगी। इस वीडियो में मैं आपको दिखा देती हूँ कि डेट कब से होने हैं। देखिए इसमें लिखा है कि फ़ीमेल कैंडिडेट्स के लिए और आपका मैंडेटरी बता दिया है कि नीट का मार्क्स मैंडेटरी है, और जो रजिस्ट्रेशन ओपन होंगे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वो आपके एलेवेंथ ऑफ मई 2022 से थर्टी फर्स्ट ऑफ मई 2022 तक होंगे, यानी कि वन मंथ का आपको टाइम एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए दिया गया है। तो जैसे कि इंडियन आर्मी की तरफ से जो पहला मेल आया था, अब आप लोग अगर ध्यान से देखेंगे तो उनकी तरफ से जो फर्स्ट मेल आया था उसमें उन्होंने यही बोला था कि नीट के थ्रू फॉर्म एग्ज़ाम होगा, यही सबको पता चला था ना। फिर सेकंड जो मेल आया था उसमें उन्होंने ये लिखा था कि मई में वो लोग एप्लीकेशन फॉर्म निकालेंगे। तो उनकी दोनों ही बातें करेक्ट हैं अगर आप देखें तो। मई में उन्होंने अपने एप्लीकेशन फॉर्म भी वो रिलीज़ करने वाले हैं। तो अब होगा क्या कि आप लोग कंफ्यूज नहीं होंगे। क्या होगा, आपको नीट का स्कोर कार्ड चाहिए और आपको एमएनएस का भी अलग से फॉर्म फिल करना पड़ेगा जो ये लोग निकालेंगे। तो उसमें फिर आपके जितने मार्क्स होंगे, जो जो कॉलेज की कट ऑफ आप पार करेंगे, उसके लिए आप फिर इंटरव्यू एंड मेडिकल देके आपका सिलेक्शन होगा, जो पहले होता था एमएनएस के एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद। सेम प्रोसीजर होगा, फॉर्म अलग से फिल करने पड़ेंगे। तो इस चीज़ के लिए कन्फ्यूजन नहीं करना है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन तो आपको कराना पड़ेगा ना, तभी तो आप एमएनएस के लिए अप्लाई करेंगे, क्योंकि नीट के लिए तो बहुत सारे कैंडिडेट अप्लाई करते हैं। अब ज़रूरी तो नहीं उसमें नीट में तो बॉयज़ भी देते हैं ना, तो ऐसा तो नहीं है कि सारे लड़के भी एमएनएस का फॉर्म भरेंगे या कौन भरेगा। तो ये कन्फ्यूज़न उन्होंने क्लियर कर दिया है पहले कि आपको नीट का फॉर्म तो भरना ही है, साथ में आपको, क्योंकि बिना अगर नीट का फॉर्म नहीं भरेंगे तो नीट का स्कोर कैसे, रिजल्ट कैसे आएगा, नीट का एग्ज़ाम कैसे देंगे। तो नीट का फॉर्म आपको पहले भरना है, उसके बाद जो है आपका पहले आप नीट का फॉर्म फिल करेंगे। तो नीट का फॉर्म फिल करने के बाद आपको जो ये वाला फॉर्म निकलेगा एमएनएस का, इसमें आपको रजिस्ट्रेशन कराना है और ये फॉर्म भी आपको फिल करना है। Then उसके बाद आपका जो आपका स्कोर आएगा नीट पे, उसके बेसिस पे आप इंटरव्यू और मेडिकल के लिए आप सेलेक्ट होंगे, ठीक है। तो सेम प्रोसीजर है, बस डिफरेंस यहाँ पे आ गया है कि एग्ज़ाम नहीं होगा एम एन एस का, बट फॉर्म आपको फिल करना है, ठीक है। तो अब कंफ्यूज नहीं होंगे और बाकी जो भी प्रोसीजर बचा है वो लोग इलेवेंथ मई से थर्टी फर्स्ट मई के बीच में सारा कुछ रिलीज़ कर देंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो अब आप लोग अच्छे से नीट के लिए प्रिपरेशन करिए एंड अभी भी कन्फ्यूज़न में मत रहिए कि हम फॉर्म फिल करें या नहीं करें, फॉर्म फिल कर दीजिए। होप सो कि आ, सब बेटर ही हो। तो आप लोग आप फॉर्म फिल कर दीजिए और जो ये फॉर्म निकलेगा इलेवेंथ मई से थर्टी फर्स्ट मई को आप ये वाला फॉर्म भी भर देना। एंड स्टिल अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.